देखो बेटा तुम हमारे राष्टवादी संगठन के नई सदस्य बने हो इसलिए तुम्हें संगठन की विचार धारा के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए अगर तुम्हें कोई confusion है तो पूछ लो नहीं भाई सब अब तो बस यही पूछना चाहरा था कि यह जो नई संसत का उद्गाटन हो रहा है सावर करके जन दिन पर ही क्यों गांधी अंबेड़कर बोस भगत सिंग पटेल या किसी और के जन दिन पर क्यों नहीं है देखो यह गांधी बोस भगत सिंग पटेल यह हमारे संगठन के शुरू से ही विरोधी रहे है हमारी विचारदारा इनसे बिलकुल अलग है यह तो तो आज जनता को दिखाने के लिए हमें इनके सम्मान का ट्रामा करना पड़ता है हसल में हमारे असली नेता तो वीर सावरकर जी हैं क्या सावरकर इनसे इक बड़े नेता थे बड़े? कमाल करते हो अरे यह तो इन कॉंग्रेसी और वामपंतियों ने देश को असली तिहास नहीं पढ़ाया हसल में देश के सबसे बड़े स्वतंतरता सेनानी देश के सबसे बड़े क्रांतिकारी असली क्रांतिकारी तो वीर सावरकर थे अच्छा वो कैसे? अरे वो ऐसे कि अंग्रेज सावरकर से इतना डरते थे कि सावरकर इकलोते ऐसे भारते थे जिनें अंग्रेजों ने एके जीवन में दो दो बार आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी ओ माई गॉट फिर तो सावरकर को दो दो जन्म जेल में काटने पड़े होंगे ने ने वो अंग्रेजों ने उनको पहली जन्म में जेल से रिहा कर दिया था क्यों? कैसे? वो सावरकर ने अंग्रेजों से माफि मांग ली थी कैसे? छे साथ बार माफि नामे लिक्ष कर लेकिन ये सावरकर की जेल से छूटने की चाल थी ताकि वो फिर से अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन चेड सकें Very good फिर जेल से छुटने के बाद सावरकर जी ने अंग्रेजों के खिलाफ कौन सा अंदोलन छेडा अंदोलन अंदोलन भारत भारत छोड़ा अंदोलन ने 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 उसका तो सावरकर जी ने विरोध किया था लेकिन ये तो अंग्रेजों के खिलाफ सबसे बड़ा अंदोलन थ इसका विरोध क्यों किया आरे वो ये गांधी के आहिन सा टाई पांदलन का समर्थन नहीं करते थे वो क्रांतिकारी विचावरों के आदमी थे तो फिर अंग्रेजों को भाट से भगाने के दूसरी लड़ाई नेता जुस्वास चंद्र बोस लड़ रहे थे मतलब सावरकर आजाद हिंद फोज का समर्थन कर रहे थे अरे नहीं यार सावरकर की ये बोस वोस से भी नहीं बनती थी वो एक्चली बोस ने तो रेडियो पर आकर सावरकर और जिन्ना के बारे में उल्टा सिधा बोला था क्या बोला था? अरे यही कि जो जिन्ना और सावरकर हैं अंग्रेजों के पिठ्थू हैं वो सुधर जाएं अपनी हरकतों से बा जाएं आल दैट क्यों? क्योंकि सावरकर हिंदों को जगा रहे थे उन्हें प्रेडित कर रहे थे आजादी के अंदोलन में हिस्सा लेने के लिए? ख़ी जाएं बाइसार थोड़ा कन्फ्यूस हो गया हूं अंग्रेजों के खिलाफ जो आहिंसकांदोलन था सावरकर उसके भी विरोध में थे जो अंग्रेजों के खिलाफ सैन्ने लड़ाई थी सावरकर उसका भी विरोध कर रहे थे मैंने तो यहां तक सुना है कि वो अंग्रेजों से हर महिना साठों पे पेंशन भी लेते थे वो मुस्लिम लिग के साथ मिलकर सरकार भी बनवाते थे फिर वो वीर कैसे हुए स्वतंतरता सेनानी कैसे हुए देखो यार तुम अभी नए हो इतना डिटेल में जाने जरूत नहीं है जब भी कोई सावरकर के बारें पूछे तो तुम्हें सिर्फ इतना ही बताना है कि उन्होंने अठार सुस्तावन की करांती पर किताब लिगी थी उन्हें काला पानी की सजा हुई जेल में उन्हें अंग्रेजों ने यातना हैं दी बस और उसके बाद उसके बाद बोलो की जेल से बाहर निकलने के बाद सावर करने सुवतंतरता अंदोलन में जो अहव योगदान दिया उसे शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता बस बात खत जाओ